हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है Mix drawing में। आज हम आम का चित्र बनाना सिखाऊँगा। आम का ड्राइंग बनाने के लिए रेखा को अर्धवृत्ताकार एक साइड से बना लेते हैं, दूसरे साइड से भी अर्धवृत्ताकार को एक कोने पर मिला देते हैं। जैसे आप देख रहे हैं, यहाँ पर डंठल बनाएँगे, यहाँ से एक पत्ती इस साइड बनाएँगे और यहाँ पर दूसरी साइड की पत्ती भी बना लेते हैं। पत्तियों में उसके नशे को बना लेते हैं, हल्का ड्राइंग करते हैं। इस प्रकार से आप भी बनाएँ, जैसे आप इस वीडियो में देख रहे हैं। सभी लाइन को डार्क करेंगे, पत्तियों के नसों को डार्क कर लिया गया। इसी प्रकार से आम को भी लाइन को डार्क कर लेते हैं। कलर पेंसिल की सहायता से आम में शेड देते हैं, किनारे पर डार्क शेड देते हैं। दोनों किनारे पर शेड डार्क दिया गया है, बीच में हल्का शेड देते हैं, जैसे आप देख रहे हैं। इस प्रकार से आप शेड दें, दोनों किनारों पर डार्क शेड देते हैं। प्रथम टोन हल्का इस शेड देते हैं। सेकेंड टोन में प्रथम टोन की अपेक्षा थोड़ा सा डार्क शेड देते हैं। आम के दोनों किनारों पर सेकेंड टोन में भी डार्क शेड देते हैं। इस प्रकार से आप भी शेड दें। डंठल में भी पहले हल्का शेड देते हैं, पत्तियों में उसी प्रकार से शेड को देते हैं। प्रथम टोन हमेशा हल्का शेड देते हैं, उसके नसों को भी बना लेते हैं इस प्रकार से। पत्तियों में पहले हल्का शेड दें, ब्लैक पेन की सहायता से लाइन को बना लेते हैं।
इस प्रकार से आप भी बनाएँ। पत्तियों में भी सेकेंड टोन का भी प्रयोग करते हैं। ऐसे आप भी बना लें। आप भी इस प्रकार से लाइन को सही कर लें। जैसे आप देख रहे हैं, धरातल में हल्का शेड दे देते हैं। जैसे आप देख रहे हैं, हल्का शेड दिया गया है। आप भी इस प्रकार थर्ड टोन का प्रयोग करें। धरातल में भी पीला का प्रयोग किया गया है। थर्ड टोन भी सेकेंड टोन से डार्क ज़्यादा करते हैं। जैसे आप देख रहे हैं, इस प्रकार से आम में शेड देते हैं।